कैसे हो मेरे होटल वाले दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ़ धीरज। आज हम बात करने वाले हैं Cloud kitchen असफल क्यों होता है। मेनली जब भी हम लोग Cloud kitchen के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले हम लोग सोचते हैं ये बहुत ही एक लो कॉस्ट मॉडल है जो कि बिल्कुल ही सही है, और इसी कारण हम लोग इस मॉडल को अपनाते हैं और इस लाइन में एंटर करते हैं। और हम अधिकतर किसी की देखा देखी करते हैं, हम लोग सोचते हैं कि जिस प्रकार से उसने स्टार्ट किया मैं भी वैसे स्टार्ट कर लूँगा और मेरा बिज़नेस भी चल जाएगा। या फिर हम लोग कई सारी ढेर सारी videos देखते हैं, मैक्सिमम नॉलेज गेन करते हैं और स्टार्ट कर देते हैं, पर हमें इस फील्ड का कोई भी नॉलेज नहीं होता है। तो यही सारी चीज़ें होती है जब भी हम लोग एक Cloud kitchen स्टार्ट करते हैं, और बेसिकली सही भी है, इसमें कोई गलत नहीं है। पर कई सारे ऐसे रीज़न्स और भी हैं जिसके की कारण आप बोल दीजिए Cloud kitchen हमारा असफल रहता है, क्योंकि लो कॉस्ट मॉडल है और हर कोई इसमें आना चाहता है। और जो करंट सिनेरियो चल रहा है हमारे देश का, पूरी दुनिया का, और आने वाले समय में ये मॉडल और भी ज़्यादा हिट होगा। तो ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। बाकी जो भी नया है मेरे चैनल पर, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना, लाल वाला बटन दबा देना। अगर आप चाहते हैं कि मैं Whatsapp पर डायरेक्ट आपको वीडियो भेजूँ तो आप मुझे मेरे जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है वहाँ से लेकर मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं डेली videos के लिए। मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ जब भी नई videos बनाऊँगा आपके साथ भी शेयर कर दूँगा। सबसे पहले जब भी आप लोग देखते हैं कि Cloud kitchen का जो मॉडल है वो हम लोग एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख की बातें करते हैं, तो आपके दिमाग में यही आता है कि एक ये सस्ता मॉडल है, मैं कैसे ना कैसे इसमें एंटर कर जाऊं और उसके बाद मैं देखूंगा अगर मुझे प्रॉफिट होता है तो मैं इसको कंटिन्यू करूंगा, या मुझे लॉस होता है तो मैं इसे छोड़ दूंगा। तो आप एंटर कर जाते हैं, आप पुरानी कोई भी रिसर्च नहीं करते हैं और कोशिश करते हैं कि मैं खुद ही ये चीज़ें कर लूँ videos देख के या कैसे भी नॉलेज गेन करके। सही बात है, आप लोग कर सकते हैं, पर पर जब आप लोग स्टार्ट कर देते हैं तो आपको लगता है कि जिस लो कॉस्ट मॉडल के लिए आप लोग आए थे वो तो सिर्फ इनिशियल स्टेज पे लगा था। आप देखेंगे कि आपने जो एक लाख रुपए सोचा था वही बढ़कर दो, तीन, चार लाख रुपए हो चुका है, और आपके जो मंथली एक्सपेंसेस हैं वो तो आप लोगों को रोज़ के रोज़ देने ही देने हैं। तो इस प्रकार से जो आपका जो लो कॉस्ट मॉडल आप सोच के आए थे वो फिर से हाई कॉस्ट की तरफ जाने लगा है। और कई सारे केसेस तो ऐसे भी हैं जहाँ पे, जैसे कि कल एक मेरे सब्सक्राइबर थे जिन्होंने मुझे मैसेज किया था, आ, वो हमारे दिल्ली से ही हैं, दिल्ली के आसपास से ही हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, कि उनका लगभग पर महीने पाँच से छः लाख की उनकी सेल हो रही है, तब भी उनको कोई भी प्रॉफिट नहीं आ रहा है। जब अगर अगर हम लोग बात करें पाँच से छः लाख सेल, तो ये बहुत एक बड़ी सेल है Cloud kitchen के मॉडल को लेके। तो ऐसा क्या कारण है कि इतनी ज़्यादा सेल करने के बाद भी उनको प्रॉफिट नहीं आ पा रहा है? तो आप कह सकते हैं कि हम लोग प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं करते हैं और हमें ये ही नहीं पता होता कि हमें कैलकुलेशन किस चीज़ की करनी है, क्योंकि कई सारे लोग आप लोग में से ऐसे हैं जिन्होंने खोलना चाहते हैं या खोल भी लिया है पर उनको इन चीज़ों का नॉलेज नहीं है। क्योंकि Cloud kitchen का जो मॉडल है, जिस प्रकार से इसका जो कॉस्ट, जो हमारा हम लोग बोलते हैं कॉस्ट इफेक्टिव या कॉस्ट मॉडल बहुत छोटा है, वैसे भी वैसे ही इसमें भी जो प्रॉफिट मार्जिन होता है वो काफ़ी छोटा होता है। पर वो छोटा मार्जिन इसलिए ही है क्योंकि आपने पैसा भी कम लगाया है। पर अगर हम कैलकुलेट करें इस छोटे मार्जिन को अपनी इन्वेस्टमेंट के हिसाब से तो वो काफ़ी बड़ी हो जाती है। तो पर आपको कई सारी कई सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, आपको उन सारी चीज़ों को कैलकुलेट करके रखना पड़ता है, तभी आप पता लगा पाते हैं कि आपको कहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है, कहाँ पे लॉस हो रहा है। तो इसके लिए आपको प्रोफेशनल की सलाह लेनी ही पड़ेगी, या फिर आपको इतनी सारी videos देखनी देखनी पड़ेंगी, उनको समझना पड़ेगा, नोट डाउन करके रखना पड़ेगा कि कई साल बीत जाएंगे। क्योंकि videos के माध्यम से भी हर कुछ कन्विंस करना या हर बात आप लोगों को बताना पॉसिबल नहीं हो पाता है। दूसरा आपका इंटरेस्ट होता है आपको आपके खाने को लेकर कि आप जो भी खाना बेच रहे हैं आप उसको खुद खा रहे हैं कि नहीं खा रहे हैं, आपको जो करंट सिनेरियो आपके एरिया में चल रहा है उसके बारे में पता है नहीं पता है, अगर आपको मेन्यू चेंजेस करने हैं तो क्या करने हैं। तो ये सारी बातें, चाहे आप खाना नहीं बनाते हो, आप एज ए ऑनर काम कर रहे हो, एज ए मैनेजर काम कर रहे हो, तो आपको ये सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए। तो दो मेन मैं आपको बोलूँगा ये चीज़ें हैं जिनका कि आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं भी आप लोगों की हेल्प करूं, क्योंकि जो ये कॉस्ट इफेक्टिव मॉडल है और इसके बारे में अभी अगर आप बोलें यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा Cloud kitchen की मेरी ही वीडियो है, जिसमें कि मैं आपको लेआउट्स बता रहा हूँ, मैन पावर के बारे में बता रहा हूँ, किस तरीके से अपने स्टाफ को आपको हायर करना है, ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। पर कई सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो कि आपकी ही पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, क्योंकि किसी और की वो प्रॉब्लम नहीं होती। जैसे कल मेरे जो मैंने बोला जिनसे मेरी बात हुई है Whatsapp पर, उनको इतना अच्छा प्रॉफिट, मतलब कि इतनी अच्छी सेल हो रही है उनकी छः लाख रुपए, तब भी वो प्रॉफिट नहीं निकाल पा रहे। तो वो उनकी वो पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, किसी की प्रॉब्लम्स के उनको मेन्यू मेन्यू को लेकर होती है, किसी की मैन पावर को लेकर होती है, तो सबकी अपनी अपनी प्रॉब्लम्स होती है। तो सोल्यूशन मैं बोलूँगा वो आपके ऊपर है। जो मेरे Cloud kitchen का कोर्स है आप उसे ले सकते हैं, उसके बाद हम लोग आपस में बात करके आपकी प्रॉब्लम को मैक्सिमम सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो वीडियो यहीं ख़त्म करूँगा, उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छी लगी होगी और आप भी इस Cloud kitchen के बिज़नेस को अपनाना चाहेंगे, खोलना चाहेंगे और एक अच्छा प्रॉफिट अर्न करना चाहेंगे। चलिए, कुछ भी अगर आपके दिमाग में है तो मुझे प्लीज़ ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि आप लोग जब लिखते हैं तभी मुझे पता चलता है कि आप लोगों की पर्टिकुलर प्रॉब्लम क्या है और मैं उस पर वीडियो बना के उसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करता हूँ। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।